Welcome to English Baba channel class seventh English alien handbook से चैप्टर नंबर टू है the friendly mongoose. आज हम करेंगे इसके questionanswer, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। आई होप चिल्ड्रन आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, Why did the farmer bring a baby mongoose into the house? सबसे पहले ये समझेंगे कि जो फार्मर है, जो किसान था, वो अपने घर में एक छोटा सा बेबी मंगूस, मंगूस होता है नेवला जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये अपने घर में क्यों लाया था? एक्चुअली फार्मर और उसकी वाइफ का एक छोटा बच्चा था, ठीक है, ये जो दिखाई दे रहा है पालने में आपको। तो ये लोग ये सोचते थे ये अकेला रहता है, एक छोटा सा पेट आ जाएगा घर में तो ये भी और ये पेट भी दोनों एक साथ ग्रो होंगे और बड़े होके एक दूसरे के फ्रेंड्स बनेंगे, एक दूसरे का साथ रखेंगे। इसी सोच के साथ वो इस बेबी मंगूस को घर में लाया था। इसी बात को अब हम अपने वर्ड्स में लिख देंगे। The farmer brought a baby mongoose, पूरा क्वेश्चन से ही लिखा, because he wanted to have a pet, क्योंकि वो एक पेट लाना चाहता था। पेट क्या होता है? कोई भी जो पालतू जानवर होता है हमारे घर में, to give a company to his child. Company का मतलब है वो चाहता था उसके बच्चे के साथ कोई किसी की कंपनी हो जाए, है ना, उसके साथ रहेगा तो अच्छा रहेगा, क्योंकि वो अपने बच्चे को कंपनी देना चाहता था एक पेट की। Next question, why didn't the farmer's wife want to leave the baby alone with the mongoose? जो फार्मर की वाइफ थी, जो यहाँ दिखाई दे रही है आपको, ये क्यों नहीं चाहती थी कि बच्चे को अकेला छोड़ा जाए मंगूस के साथ? अब हुआ क्या, एक दिन, एक दिन फार्मर की वाइफ को मार्केट जाना था किसी काम से, और जो फार्मर था वो भी शायद हो सकता है बाहर जा सकता था। तो उसने अपने हस्बैंड को कहा कि मंगूस को ना बेबी के साथ अकेला छोड़ना सही नहीं है। भाई देखो, जानवर तो जानवर होता है, जानवर का क्या भरोसा कब क्या कर दे। तो ये उसको डर लग रहा था। तो इसी बात को अब हम अपने वर्ड्स में लिख देंगे। According to farmer's wife it was not safe for her child to be alone with mongoose. Farmer की वाइफ के हिसाब से ये एक सेफ, सेफ आइडिया नहीं था, मतलब सेफ नहीं था उसका बच्चा कि उसको अकेले छोड़ दिया जाए मंगूस के साथ, ठीक है। So the farmer's wife did not want to leave the baby alone with the mongoose. अब ये जो मैंने अंडरलाइन करके लिखा है ये पूरा का पूरा मैंने क्वेश्चन से ही कॉपी किया है। तो इसी तरह से आप भी एग्जाम में जो क्वेश्चन दिया हुआ है वहां से भी कुछ लाइंस को कॉपी कर सकते हो और इस तरह से आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, What was the farmer's comment on his wife fear? Farmer ने क्या कहा जो वाइफ को जो डर लग रहा था, फियर का मतलब डर लग रहा था कि भाई इसको अकेला नहीं छोड़ना चाहिए, बच्चे के साथ कुछ भी हो सकता है, जानवर तो जानवर होता है। तो जो फार्मर है उसने अपनी वाइफ को क्या जवाब दिया और उसका डर कैसे दूर किया? तो आंसर देखिए, The farmer made his wife understand that the mongoose was a friendly animal. अब जो ये जो फार्मर है इसने अपनी वाइफ को समझाया कि भाई ये कोई पहले एक दिन से तो रह नहीं रहा, कई कई दिनों से रह रहा है हमारे घर में, हम इसको जानते हैं। दूसरा, ये जो मंगूज है, ये जो नेवला है, बहुत ज्यादा फ्रेंडली है। फ्रेंडली मतलब देखा है हमने कितना फ्रेंडली रहता है, ठीक है। As sweet and gentle as their own baby, जैसे हमारा छोटा सा बच्चा है इतना स्वीट है, जेंटल है, उसी तरह से ये भी छोटा बच्चा है बेचारा, ठीक है। तो तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, जो मंगूज है हमारे बच्चे के साथ, ये कह रहा है, ये समझा कौन रहा है, किसान समझा रहा है अपनी वाइफ को कि तुम्हें चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है, जो मंगूज है हमारी बच्चे के साथ पूरी तरह से फ्रेंडली रहता है, बहुत जेंटल है, उसका दोस्त है। So there was no need to worry, तो चिंता करने की कोई भी बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अब। Why did the farmer's wife strike the mongoose with her basket? Farmer की वाइफ ने स्ट्राइक क्यों किया मंगूज पर अपनी बास्केट से? स्ट्राइक का मतलब है प्रहार, मतलब उस पर अटैक क्यों किया। इस बात को हम ऐसे समझेंगे, जब फार्मर की वाइफ मार्केट से आई तो उसने क्या देखा कि जो मंगूज है उसके मुंह पे खून लगा हुआ है, पूरा घर के बाहर यहाँ पे खून खून लगा हुआ है। अब भाई साहब इसको लगा कि जिस बात का मुझे डर था वो ही हो गया, मतलब इसको डर था कि अगर जो मंगूज है अगर बच्चे के साथ अकेले रहेगा तो हो सकता है उसको मार दे, उसका खून पी जाए, कुछ भी हो जाए। तो ये इसको इतना गुस्सा आता है कि ये गुस्से में ये सोचती है कि इसने क्या किया है, मेरे बच्चे को मार दिया है, और किसान भी शायद घर पे नहीं था, तो इसको इतना गुस्सा आता है, ये जो टोकरी इसके हाथ में लगी हुई थी बहुत भारी सी, इसी को ये मंगूस के ऊपर फेंक के मार देती है, और जिससे मंगूस जो होता है वहीं के वहीं मर जाता है। तो आंसर देखेंगे। When farmer's wife returned home, जब वो घर लौट के आई, देख रहे हो यहाँ पे ये लौट के आ रही है, she saw that mongoose face and paws were full of blood. उसने देखा कि मंगूस का जो फेस है और पॉज मतलब पैर वगैरह जो है उसके, उस पे सब पे हर जगह क्या लगा हुआ है, ब्लड लगा हुआ है, खून लगा हुआ है। She thought that mongoose had killed her baby, और इसको क्या लगता है कि शायद इसने मेरे बच्चे को मार दिया है क्योंकि वो घर में अकेला था इसके साथ। सो इन एंगर, एंगर का मतलब गुस्से में। अब ये वाली लाइन मैंने पूरी क्वेश्चन से ही कॉपी की है। So in anger farmer's wife hit the mongoose with her basket. तो गुस्से में आके उसने, उसने सोचा नहीं कि पहले मैं घर में जाऊं चेक करूं, नहीं, उसने गुस्से में आके वो जो पूरी जो बास्केट थी भारी सी जिसमें सामान था वो मंगूस के ऊपर दे मारी, जिससे मंगूस वहीं के वहीं मर जाता।
Did she repent her hasty action? How does she show her repentance? अब रिपेंट का मतलब क्या होता है? रिपेंट का मतलब होता है पछतावा, पछतावा, पछताना। जब कोई काम हम सोच समझ के बिना करेंगे तो बाद में पछताएँगे। हेस्टी का मतलब होता है जल्दबाजी। तो जल्दबाजी में उसने जो मंगूस को मार डाला था, उसके ऊपर प्रहार किया था, अटैक किया था, तो क्या बाद में वो पछताई? How does she show her repentance, और वो अपना पछतावा कैसे प्रकट करती है। अब होता क्या है, जब वो अंदर जाके देखती है तो वो देखती है घर में एक सांप मरा हुआ पड़ा है। ओ, तब उसको भाई साहब बात क्लियर होती है, अच्छा जो सांप था वो आ रहा था मेरे बच्चे के पास उसको डसने, ठीक है। तब नेवले ने, उसी मंगूज ने जिसको मैंने अभी मार दिया, उसने इसकी जान बचाई है, और वो जो खून था वो मेरे बच्चे का नहीं था, वो इस सांप का था। अब यार उसको बहुत ज्यादा पछतावा होता है कि जिस बेचारे जानवर ने, इतने छोटे से मंगूज ने मेरे बच्चे की जान बचाई, मैंने उसे ही मार डाला, और वो बहुत ज्यादा रोती है। इसी बात को कैसे लिखेंगे? Yes, the farmer's wife repented her hasty action. तो पहले इन्होंने ये पूछा ना, did she repent, क्या वो रिपेंट कर रही थी अपने हेस्टी एक्शन को? Yes, the farmer's wife repented. Repented का मतलब उसे बहुत ज्यादा पछतावा हुआ। किस बात का? इस बात का। She felt very sorry. Sorry का मतलब है बहुत ज्यादा उसको दुख हुआ इस बात का कि यार मैंने उसी जानवर को मार डाला जिसने मेरे बच्चे की जान बचाई। She touched the mongoose and cried. और उसने मंगूज की वो जो डेड बॉडी थी, क्योंकि मंगूज तो वहीं मर गया था जब उसने वो डलिया फेंक के, जो बास्केट फेंक के मारी थी उसके ऊपर, क्योंकि वो बहुत भारी थी, उसने बेचारे की डेड बॉडी को टच किया और खूब ज्यादा रोई। तो इसीलिए क्या करना चाहिए, कोई भी काम जो हम करें उसको सोच समझ के करना चाहिए। चिल्ड्रन, इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखता हूं कितने बच्चे राइट आंसर देते हैं। The mongoose had killed a, mongoose ने सचमुच में किसको मारा था? ऑप्शन ए है एक बेबी को मारा था, एक स्नेक को मारा था, एक पैरट को मारा था, या एक डॉग को मारा था। अपने इस क्वेश्चन का आंसर मैं देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे मुझे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। आप चाहो तो आंसर में ए, बी, सी या डी भी लिख सक-, लिख सकते हो। I hope मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करना, चैनल को करना सब्सक्राइब। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.